पर आपको जानकर ताजुब होगा कि सारे नेता हमारे जितने भी हैं उनतीस लाख, वो संघ को गाली बकते हैं, जो दूसरे लोगों का है, जो वमन लोगों का है। और वो कहते हैं कि ये
සූරා මේරය මජ්ජපම්මා ඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි।
इंद्र मेघवाल की जो राजस्थान की जालौर की घटना है, अभी वो लगभग खत्म हो गई। और पुरानी जितनी भी घटना हो रही है, जब भी जो भी घटना हुई है एट्रोसिटीज की, घोड़ी पे चढ़ने के मारने की, या पिटाई करने की, या हत्या करने की, या बलात्कार करने की, या जमीन छीनने की, या जायदाद छीनने की, या नौकरी छीनने की, वो सारी की सारी लगभग थोड़े बहुत समय के बाद में खत्म हो जाती हैं आजकल, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया है और हमारे पास युवाओं की तादाद ज़्यादा है और युवाओं के पास सरकार ने कोई काम नहीं दे रखा, इसलिए वो बेरोजगार हैं और वो व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे इस पे सक्रिय रहते हैं और एक आंदोलन का रूप बन जाता है जो क्षणिक आंदोलन होता है। क्षणिक का मतलब है <clears throat> एक दिन, दो दिन, तीन दिन, सात दिन, बहुत ज्यादा शोर मचाया तो दस दिन बस, इससे ज्यादा कोई आंदोलन चलता नहीं और आंदोलन का कोई परिणाम आता नहीं। और आंदोलन में जो लोग आते हैं वो थक जाते हैं। आंदोलन को बिगाड़ने की, खत्म करने की बहुत सारी तरकीबें हैं। सबसे अच्छी तरकीब तो यह है कि शांत पड़े रहो, अपने आप कब तक कूदेंगे, कब तक उछलेंगे, चले जाएंगे, कुछ करो मत। ये इसलिए बताया जा रहा है कि <clears throat> ऐसे आंदोलन अभी पहले बहुत हुए और अभी बहुत होंगे। हमारे मन मस्तिष्क में और हमारे दिमाग में एक चीज डाली गई है बार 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 कि हमारे साथ ऐसा होता रहता है, हम इसके आदी हो जाएं। हमारी बहन बेटी के साथ बलात्कार हो गया, कोई बात नहीं। हमारे भाई का किसी का मर्डर हो गया, कोई बात नहीं। मूछ कट गई, कोई बात नहीं। छोटे लोगों के साथ ऐसा होता रहता है, आम बात है। ये जो गरीब लाचार हैं या जिनको शेड्यूल cast बोलते हैं या जिनको शूद्र बोलते हैं या जिनको समण बोलते हैं, इनके साथ होता रहता है। ये इसके लायक हैं, ये इनका भाग्य है, ये इनका भरोसा है, ये इनका जीवन है, ये ये इनकी नियति है। ये कुछ लोगों के द्वारा रचा जाता है और उनका अगर कोई मर मरा जाए या उनका अगर कोई दबदबा के कहीं मर जाए या कार के एक्सीडेंट में मर जाए, कुछ मर जाए, तो वो इतना शोर मचाते, इतना शोर मचाते हैं कि उसको बीस पच्चीस लाख रुपए और दो दो नौकरियां क्लास वन की लेके मानते हैं। क्यों सिस्टम उनके पास है, हमारे पास तो है नहीं।
पर ये जो हमारे दिमाग में बैठाया जा रहा है कि ये जो एट्रोसिटीज हैं, ये जो प्रताड़ना है, ये होती रहती हैं, ये बैठाया जा रहा है, ऐसा होता नहीं है। आज बिहार से एक सज्जन लगातार फोन करते रहते हैं, किसी संगठन से जुड़े हुए हैं, वो बातचीत करते रहते हैं, कहीं से नंबर मिल गया होगा, वीडियो देखते होंगे। तो उनसे जब बातचीत हो रही थी तो उनसे बातचीत में उन्होंने कहा कि ये जो अभी घटना घटी है बिल्किस बानो की, उसके बारे में समण संघ का क्या वक्तव्य है, क्या विचार है। हमने कहा जी हम तत्कालीन घटनाओं पर या जो घटनाएं घटती हैं उन पर कुछ नहीं कहते, उन पर कहने के लिए बहुत सारे संगठन और बहुत सारे लोग पहले से तैयार बैठे हुए हैं। हम परमानेंट तरीके से दुखों को खत्म करने का काम में लगे हुए हैं। तो उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ क्या परमानेंट दुख भी खत्म हो सकते हैं। उनको बड़ा आश्चर्य हुआ कि वो हमारे साथ जो एट्रोसिटीज हैं वो खत्म हो सकती हैं। उनसे ज्यादा ताज्जुब मुझे हुआ, क्योंकि जिस संगठन में वो काम करते हैं वो संगठन बड़ा नामी, उसका बड़ा नाम है। अब नाम यहाँ बोलूंगा तो वो कहेंगे हमको गाली बकते हैं, हमारी बदनामी करते हैं। पर वो संगठन करोड़ों में खेलता है, सबसे पैसा वसूल करता है और अपने आप को बड़ा क्रांतिकारी और वैचारिक बोलता है। तो मैंने उनसे ये कहा कि आपको इतना आश्चर्य हुआ है, मुझे खुद आश्चर्य हो रहा है कि आपको सिखाया क्या जाता है, पढ़ाया क्या जाता है। आप मेरे को ये बताओ, क्या हम सदियों से प्रताड़ित होते आ रहे हैं? तो कहने लगे जी हाँ, हम तो पांच हजार साल से प्रताड़ित होते आ रहे हैं। तो मैंने उनसे कहा कि जरा मेरे को बताओ, पांच हजार साल का इतिहास तो मुझे नहीं पता, क्योंकि राखीगढ़ में आठ, आठ हजार साल बताते हैं, जो इधर मिला हुआ है मोहनजोदड़ो उसको पांच हजार बताते हैं, पर वो तो दबे दबाए हैं, कोई शब्द और कोई अक्षर तो मिलता नहीं। पर जो लिखित में, जो जानकारी में जहां से इतिहास आरंभ होता है वो छब्बीस सौ साल पुराना बुद्ध से और जैन से स्टार्ट होता है। तो मुझे तो इतनी जानकारी है। आप बताओ कि बुद्ध के साहित्य में कहाँ एक भी शब्द ऐसा है जब समणों के ऊपर किसी ने अत्याचार किया हो, जब समणों को किसी ने मारा हो, जब समणों की बहन बेटी की इज्जत लूटी हो, जब समणों को नौकरी से निकाला हो, जब समणों के खेत छीने हो, जब समणों की मूछें कटी हों, जब समणों को घोड़े पे गधे पे चढ़ने से मना किया हो, जब समणों को अच्छा खाना खाने से रोका हो, जब समणों की पढ़ाई खत्म की हो। आप सोचो, क्योंकि वो बिहार से थे, तो मैंने कहा आप बताओ, आप बुद्ध की धरती से हो। तो कहते हैं, थोड़ा सोचा, वो कहते हैं कि हाँ ये बात तो सही है, पहला तो कहीं हमारे साथ प्रताड़ना है नहीं। फिर मैंने उनसे कहा कि और सोचो जरा ध्यान से, कहीं प्रताड़ित करने वाले लोग हम तो नहीं थे, क्योंकि हम संख्या में ज़्यादा थे और इतिहास हमारा है तो हो सकता है हम प्रताड़ित करते हों, कोई हमारे सामने याचक हो, कोई हमारे सामने भिखारी हो, कोई ऐसा व्यक्ति जो याचना करता रहता हो जिसको वमन बोलते हैं, वो हमारे सामने याचना करता रहता हो और हमने उसको प्रताड़ित किया हो, कोई ऐसा फार, कोई ऐसा दिखाओ। तो कहते हैं जी ऐसा भी नहीं है। बेशक वमन याचक था, भिखारी था, पर हमने उसको प्रताड़ित नहीं किया, हमने उसको कभी मारा नहीं, कभी उसको पीटा नहीं, बल्कि उसको हमेशा भीख दिया हमने, उसको हमने दरवाजे पाया है तो एक मुट्ठी आटा हमने उसको हमेशा दिया है। फिर मैंने उनसे पूछा कि अच्छा बताओ मेरे को कि ashok के साहित्य में शिलालेख में कहीं आपको मिला, कहीं मिला कि कहीं कोई हमारी cast रही है, या कहीं हम प्रताड़ित हुए हैं, या कहीं हमने खाट से उतारा गया है, या घी नहीं खाने दिया हमको, या हमको जानवर नहीं रखने दिया, या हमको खेत नहीं रखने दिया, या हमको पैसे नहीं रखने दिए, या हमसे बेगारी ली हो, बताओ कहीं। तो कहते नहीं ashok के साहित्य में भी नहीं है। मैंने कहा और नीचे आओ, और थोड़ा सा नीचे आओ, तब आओ 400-500 साल पहले आओ, जब ये काल्पनिक किताबें लिखी गई हैं, उस काल्पनिक किताबों के समय क्या कोई जात सिस्टम मिला आपको, क्या कोई ऐसा प्रताड़ना का उसमें मिला? तो सोचा उन्होंने कहा जी तब भी नहीं मिला। इसका मतलब प्रताड़ना जो आरंभ हुई है वो तब हुई है जब जातियां बनी हैं। तो मैंने उनसे पूछा अब ये बता दो मेरे को कि जातियां कैसे बनी हैं और जाति बनने से पहले हम क्या थे। अब वो घूम गए, क्योंकि ज्यादा जितने भी लोग हैं वो रटा रटाया और पढ़ा पढ़ाया बताते हैं, सोचते तो है नहीं। आदमी खाली सोच ले। बुद्ध ने कहा है मनुष्य है तो मनन कर, मनन करेगा तो मनुष्य है, अगर मनन नहीं करेगा तो जानवर है, मनन नहीं करेगा तो पशु है, पशु भी मनन नहीं करता इसलिए वो पशु है। पर मनुष्य है, मन है तो मनन कर। और मनन का क्या पैसा जा रहा है, मनन में क्या टैक्स लग रहा है, मनन करने में क्या कहीं फीस लग रही है, मनन करने में क्या अकाउंट खाली हो रहे हैं, मनन करने में क्या अलग से टाइम चाहिए। बस में मनन करो, सोते समय मनन करो, उठते समय मनन करो, जाते समय करो, और और कुछ नहीं है तो लेटरिन करते समय, टट्टी करते समय मनन करो, तो सबसे शांत जगह होती है। पर मनुष्य हो तो मनन करो, और अगर पशु हो तो मत लो, मन का इस्तेमाल मत करो। तो विचार करो कि जब तक हम इकट्ठे रहे तब तक एट्रोसिटीज नहीं हुई, तब तक यंत्रणा नहीं हुई, तब तक इंदर मेघवाल नहीं मरा, तब तक कहीं भी कोई भी घटना नहीं घटी। पर जब संघ टूटा और 6743 टुकड़ों में बट गया, तब की कहानियां हैं ये सारी। तो जैसे टूट के अलग-अलग हुए और प्रताड़ना हो रही है और एट्रोसिटीज हो रही हैं, तो आप एक-एक एट्रोसिटीज के छेद को बंद कर रहे हो। आप क्या कर रहे हो? आप ये कर रहे हो कि 6743 आपके छेद हैं और आप हर एक छेद में एक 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 लकड़ी फंसा रहे हो। एक में फंसाते हो, दो में से पानी निकल आता है, दो में फंसाते हो, चार में से पानी निकल, ये ऐसे नहीं बात बनेगी।
ये तो आपको सारे के सारे एक साथ ही वेल्डिंग करने पड़ेंगे, एक चादर पूरे में डालनी पड़ेगी, ये सारे छेद परमानेंट बंद करने पड़ेंगे। इसमें तो खोलता हुआ लोहा एक साथ छेद में डालना पड़ेगा ताकि सारे छेद बंद हो जाए। और वो जो खोलता हुआ लोहा है उसको संघ बोलते हैं। वो संघ ही है जो सारे छेद एक साथ बंद कर सकता है। अगर संगठनों में बटे रहोगे तो संगठन तो खुद छेद है, वो क्या बंद होंगे? और जातियों में बटे रहोगे तो वो भी छेद है। ये दोनों छेद हैं। छह हजार सात सौ तैतालीस है जातियां और उनतीस लाख संगठन है। उनतीस लाख छह हजार सात सौ तैतालीस छेद हैं हमारे घर के, कहाँ कहाँ बंद करोगे? इसलिए इसमें से पानी रिसेगा, एक साथ ऑपरेशन करना पड़ेगा, सबको मिलना पड़ेगा, लोहा पिघलाना पड़ेगा, उसको गर्म करना पड़ेगा और एक साथ डालना पड़ेगा, सारे छेद बंद हो जाएंगे, फिर कोई पानी नहीं आने वाला, जिंदगी भर नहीं आएगा पानी, जब तक कि उसमें जंग ना लगे या छेद दोबारा ना हो। और इसके लिए आपको दो काम करने पड़ेंगे, या तो डंडा लेके खड़ा होना पड़ेगा, सारे संगठनों को कहना पड़ेगा भी एक हो जाओ, और या उनका चंदा बंद करना पड़ेगा। ये जो चंदा बंद करने वाली बात थी, ये उस बिहार के व्यक्ति को समझ में आ गई। उसने कहा जी ये तो मैंने आपके मुंह से सुना है, आज तक किसी भी संगठन ने ये बात कही नहीं। तो मैंने कहा फिर तुम मनन नहीं कर रहे हो। अरे भाई जिस संगठन की आमदनी ही चंदा है वो पागल है क्या? वो जो आपको ये कहेगा कि चंदा बंद कर दो, ये चंदा बंद करने के लिए तो पागल लोग चाहिए, और ये सारे पागल समण संघ में बैठे हुए हैं। ये चंदा का धंधा नहीं करते, ये चंदा नहीं लेते, ये कहते हैं चंदा लेंगे नहीं पर देंगे, देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, मना नहीं करते, और नेता भी तुम ही रहोगे पर इकट्ठे होके आना पड़ेगा। ये बात उनको बड़ी स्ट्राइक की, ये बात उनको बड़ी समझ में आई। पर जितने भी संगठन हैं उनको नहीं समझ में आ रही है। वो अगले इंदर मेघवाल के मरने का इंतजार कर रहे हैं। अभी जल्दी खबर आएगी आपको कहीं ना कहीं से, या तो कहीं कोई बलात्कार की खबर होगी जो हाईलाइट होगी, नेताओं को काम मिल जाएगा, वो भागेंगे, या कहीं मर्डर होगा, या कहीं ना कोई एट्रोसिटीज होगी, और ये फिर सारे नेता काम पे लग जाएंगे। और फिर मरे पे भी पैसा इकट्ठा होता है। मैंने देखा है, अभी मुझे खबर मिली, एक पत्रकार ने बताया दिल्ली के पास नोएडा में एक गांव के अंदर मर्डर हुआ और उस मर्डर में केस हुआ और उसमें कुछ लोग गए। उसी गांव का एक नेता जो बाबा साहब के नाम पर संगठन चलाता है, और उसने वहां कुछ पैसे का लेन देन करके समझौता करा दिया, और उस पैसे के लेन देन का कहीं नहीं। आरोप यह है कि जो समझौता कराने वाला था वो पैसा लेके भाग गया और वो लेता है पैसे। और ये भी आरोप है कि उसकी झुग्गी झोंपड़ी से चार महीना चार मंजिला मकान खड़ा हो गया उसके पूरे जीवन में आंदोलन करते करते। ये बातें समाज को पता है, हम तक आती हैं, हम तो बोल देते हैं, हमें तो डर है नहीं। डर इसलिए नहीं है क्योंकि हम कोई चंदे का धंधा तो करते नहीं, हम नाम भी लेके बता देंगे, हमें नाम में भी कोई डर नहीं है, पर नाम बताएंगे जब जब फिजिकल मीटिंग होगी और सामने बैठेंगे तब।
तो इसलिए ऐसे जो लोग हैं उनको बहुत दिक्कत है इस पुराने सिस्टम से, इस समण संघ से। और समण संघ को उन्होंने जान के नहीं बनाया। बाबा साहब Ambedkar का एक समण संघ है जो बाबा साहब Ambedkar ने बनाया था। एक समण संघ बुद्ध का है, एक समण संघ बुद्ध से पहले का है, और एक समण संघ वो है जो साहब Kanshiram ने बनाने की कोशिश की। जितने भी अच्छे लोग आए उस, उन्होंने सबने समण संघ बनाया है। बाबा साहब Ambedkar ने 1927 में समता समाज संघ बनाया, समण लोगों का संघ। पर आपको जानकर ताजुब होगा कि सारे नेता हमारे जितने भी हैं उनतीस लाख, वो संघ को गाली बकते हैं जो दूसरे लोगों का है, जो वमन लोगों का है। और वो कहते हैं कि ये वमन लोगों का जो संघ है इसने हमारा सारा ऐसा कर दिया और वैसा कर दिया, दुनिया भर की पानी पी पी के उसको गाली बकते हैं मंचों से और अपने नाम कमाते हैं। पर बाबा साहब के उस समता समाज संघ का जिक्र नहीं करते जो उन्नीस सौ सत्ताईस बना है। 1927 में बना हुआ समता समाज संघ अगर काम कर रहा होता तो दुनिया का जैसे पहले एक सबसे बड़ा संघ था समण लोगों का, वैसा ही खड़ा होता। 120 करोड़ लोगों का समण संघ खड़ा होता। पर नहीं, बाबा साहब का पूरा गुणगान करेंगे, रट्टा मार लेंगे, लड़ेंगे, किस लिए? प्रशंसा मिल जाए, प्रसिद्धि मिल जाए, पद मिल जाए, एमएलए मिल जाए, एमपी बन जाए, मिनिस्टर बन जाऊं, पोस्ट मिल जाऊं, और कुछ नहीं दलाली मिल जाए, ट्रांसफर पोस्टिंग की दलाली मिल जाए, और कुछ ना मिले तो कहीं किसी बोर्ड वोर्ड का मेंबर बन जाए, और कुछ ना मिले तो कुछ चंदे का धंधा हो जाए, और कुछ ना मिले तो कहीं दारू की बोतल मिल जाए, कि मुर्गे की पार्टी मिल जाए। ये छोटी छोटी हरकतें हैं जो बाबा साहब के उस आदेश को पी गई। और बाबा साहब ने कहीं नहीं कहा कि संगठन बनाना और उनतीस लाख बनाना, कोई अगर है तो बता दे। और जितने भी संगठन लोगों ने बनाए हैं, खुद बनाए हैं, हमने भी नहीं कहा। हमसे मतलब है जो साधारण लोग हैं हमारे जैसे, मेरे जैसे, उनसे ना उनसे ना किसी ने पूछा और ना उन्होंने कहा। आप सोचो जरा कि अगर साधारण लोगों से कोई ये पूछता कि बताओ आपको एक सामाजिक संगठन चाहिए, तो कहते हाँ जी सामाजिक संगठन चाहिए। और फिर दूसरे कुछ लोग आके कहते कि बताओ जी सामाजिक संगठन चाहिए, तो उनसे हम कहते कि भाई पहला सामाजिक संगठन बना हुआ है, एक ही बहुत है, दो का क्या करेंगे, ये कोई दुकान तो है नहीं कि चावल खरीदने हैं, इकट्ठा होना है तो एक ही जगह इकट्ठे होना है। तो दूसरे वाले अगर नहीं मानते और हमसे पूछते तो हम कान पे लगाते दो उनके कि तुमको बता तो दिया कि सामाजिक संगठन एक ही रहेगा, दो नहीं रहेंगे। पर हमसे कोई पूछने आए तब ना, हमसे तो चंदा लेने आते हैं सीधे सीधे, चंदा दे दो, और बड़ा रोएंगे, बड़ा भाषण तो ऐसे देंगे मक्खन में लिपटे हुए, ऐसा लगेगा इससे सच्चा, इससे अच्छा आदमी कोई है नहीं, या उनके रिश्तेदार उनकी दलाली में लग जाएंगे पर्चियां ले लेके। मैंने ऐसे भिक्षुओं को देखा है जिन्होंने ऐसी मंडली तैयार कर दी है जो पर्चियां लेके घूमती रहती हैं और पर्चियां ले लेके पैसे मांगते रहते हैं और पर्चियां काटते रहते हैं पूरे दिन। मैंने पूछा भाई ये क्या चक्कर है, भिक्खु होके भिक्खु को पैसे की क्या जरूरत है? कह रहे मठ और आश्रम बनाना है। भाई मठ आश्रम बनाने का नियम कहाँ है? कौन सा नियम है? कौन सा मठ आश्रम बना रहे हो? राजनीतिक पार्टी का घर बना रहे हो, मठ आश्रम बना रहे हो, भिक्खु हो, धम्म चला रहे हो, क्या कर रहे हो, कुछ तो बताओ।
पर कोई बताने को तैयार नहीं है। और यहाँ पोर्टल पे भी कोई बताने को तैयार नहीं है। चार घंटे का पोर्टल लगता है रोज, सबको बुलाते हैं, आओ बताओ क्या कहानी है, क्या नहीं, पर कोई आता नहीं। बात करने नहीं आता, बात कौन करेगा? कौन कहेगा कि पैसा इकट्ठा करते हो तो हिसाब नहीं देते? जब हमारा पैसा लेते हो तो इतनी तो समझ होनी चाहिए कि उस पैसे का जो खर्च किया है उसका हिसाब दो और आगे किस लिए पैसा ले रहे हो उसका हिसाब दो। पर कोई हिसाब नहीं देगा क्योंकि वो तो उनके प्राइवेट संगठन है, कोई आप थोड़ी उसके मालिक हो, आपकी क्या चलने वाली है, आपको कौन पूछता है, आप तो सिर्फ़ पैसा दो। जैसे मनुस्मृति के अंदर जो राजा होता है वो कहता है, प्रजा तू बस लगान दे, बाकी हम करेंगे जो करना है। फैसला राज दरबार करेगा, राजा करेगा, तुम्हारा काम है सिर्फ़ लगान देना, तुम्हारी राज दरबारी में या राजा के निर्णय में कोई भागीदारी नहीं। वही सिस्टम संगठनों का है, मनुस्मृति पर आधारित है। प्रधानवाद, नेतावाद, व्यक्तिवाद, ये सारे वाद, एकलवाद, राजावाद रानीवाद, ये जितने भी मोनार्की चलती है वो सारी सारी मनुस्मृति पर आधारित है। इसलिए कोई बात सुनने को तैयार नहीं, कोई करने को तैयार नहीं। तो ये जो बात है, जब आप उनसे कहते हो कि भाई सारे के सारे संगठन इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, हम मारे जा रहे हैं, तो ये बात उनके कान में शीशे की तरह पिघलती है, गर्म शीशे की तरह पिघलती है, और वो समण संघ को गालियाँ बकते हैं। और कई तो हमें एडवाइस भी करते हैं, कहते हैं आप भी चंदा ले लो। भाई जब संघ में चंदा लेने का नियम ही नहीं तो ले कहाँ से लें? संघ में तो अपनी रोटी लेके आओ, अपना खाना खाओ, अपने साथ अपना खर्च कियो, बात खत्म होगी, काम तो चलता ही है। पर वो मानते नहीं, तो वो चारों तरफ़ बदनामी करते हैं समण संघ की। पर उससे बदनामी में भी नाम होता है, क्योंकि हम तो अच्छे हैं, हमारे पास छुपाने के लिए कुछ है नहीं, अकाउंट हमारा है नहीं जो हम उसमें पैसा लेंगे। हमारे यहाँ कोई व्यक्ति भेद, कोई जाति भेद, कोई वर्ग भेद है नहीं, जाति का अभ्यास है नहीं। एक समण होना चाहिए, हर एक व्यक्ति यहाँ आ सकता है, हर एक व्यक्ति काम कर सकता है, हर एक व्यक्ति समण है। इसका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, कोई पद पोस्ट मंच नहीं है, कोई इसमें माला नहीं है, कोई व्यक्तिवाद नहीं है। तो इसलिए हम पे आरोप लगने का चांस लगभग लगभग ज़ीरो का ज़ीरो है। इसलिए ये बढ़ रहा है, इसलिए ये चल रहा है। ये बातें जब नए व्यक्ति को हम बताते हैं और नया व्यक्ति सुनता है तो उसको बहुत देर तक तो यकीन नहीं होता क्या ऐसा भी काम हो सकता है, क्योंकि सबके सब दूध से जले बैठे हैं, किसी के पास ऑप्शन नहीं है, क्या करें, सारे संगठन है। आपकी हालत ऐसी है जैसे किसी जानवरों की मंडी में जब कोई अपनी बढ़िया सी भैंस लेके जाता है बेचने के लिए, तो चार पांच छह दलाल लग जाते हैं उसके साथ, और दलालों को ये पता होता है कि इसको पैसे की जरूरत है और ये आज भैंस बेचने के लिए आया हुआ है, और बढ़िया दुधारू भैंस है और साथ में लवारा भी है, यानी उसका बच्चा भी है, डबल बेनिफिट है। तो वो पांच छह सात जो दलाल हैं वो आपस में मिल जाते हैं और वो ये कहते हैं कि इस भैंस को सस्ते में खरीदेंगे और महंगे में बेचेंगे और जो प्रॉफिट होगा उसको आपस में बांट लेंगे।
जिसकी एक लाख रुपए की भैंस होती है, वो दलाल उसको घेर घार के साठ हज़ार रुपये ले आते हैं, पचास हज़ार रुपये ले आते हैं और उसे मजबूरी में बेचनी पड़ती है। उसको यकीन दिला देते हैं कि तेरी भैंस की कीमत इतनी है। तो पहले वाले दलाल के पास जाएँगे तो वो कहेगा, जी, भैंस मुझे बेचनी है, कितने की है? तो कहता, जी, भैंस तो आपकी बहुत बढ़िया है, पर आज मार्केट में ग्राहक नहीं है, ये भैंस की कीमत तो चालीस हज़ार रुपये मिलेगी। तो कहता, दिमाग खराब है तेरा क्या? एक लाख रुपए की भैंस है और तू चालीस हज़ार मांग रहा है। तो कह रहा, जी, मुझे तो नहीं बेचनी है तो चला जाता है वहाँ से। तो दूसरे दलाल के पास जाता है। दूसरा दलाल को पता होता है कि वहाँ क्या कीमत बताई है। वो कहता है, जी, भैंस आपकी बहुत बढ़िया है, आपकी भैंस के पैंतालीस हज़ार रुपये मिल जाएँगे। अब भैंस वाले का दिमाग खराब हो जाता है कि एक लाख की भैंस के चालीस और पैंतालीस बोल रहा है। तीसरे दलाल के पास जाता है, सारे मिले हुए हैं, सबके पास खबर है। वो कहता है, जी, आपके अड़तालीस हज़ार मिल जाएँगे। और जो फाइनल बेचनी होती है तब तक वो थक लेता है आदमी, कहता है कोई चालीस, कोई पैंतालीस, अड़तालीस बोल रहा है एक लाख की भैंस के, क्या करूँ और बेचनी है। तो चार पाँच दलालों के पास जब थक जाता है तो आखिर दलाल उसमें बड़ी सहानुभूति दिखाता है, पानी पिलाता है, चाय पिलाता है, बैठाता है, मीठी मीठी बात करता है, रिश्तेदारी निकालता है और फिर कहता है देखो तुम्हारी जो भैंस की कीमत है तो चालीस पैंतालीस हजार पर मैं इसके दाम ज्यादा दिलवा दूँगा, आप चिंता मत करो, मैं पचास पचपन करा दूँगा। तो वो कहता है भाई कम से कम साठ तो करा दे। अब खुद ही कह रहा है एक लाख वाले भैंस की कीमत साठ करा दे, और एहसान के साथ में वो साठ हजार में बिकती है जो एक लाख की कीमत की है, और वो साठ हजार लेके जैसे ही जाता है उसको सारे दलाल मिलके एक लाख रुपए की बेच देते हैं और चालीस हजार रुपए बिना मेहनत का खा लेते हैं। ये सिस्टम है हमारे संगठनों का। इन सारे संगठनों में ये सारे के सारे मिले हुए हैं जब इनको चंदा लेना होता है। ये कभी नहीं कहते कि तुम दूसरे संगठन से जाके पूछो कि इतने पैसे का क्या किया। ये कभी नहीं कहते। ये आपस में लड़ते हैं, खूब लड़ाइयां करते हैं, टूटते भी हैं, पर आप ध्यान देना कि कभी भी एक दूसरे को ये नहीं कहते कि तूने इतना चंदा लिया तो उसका हिसाब क्यों क्यों दिया। ये चंदे के लिए लड़ते हैं, ऐसा नहीं है कि लड़ते नहीं है। इनकी जो मेन लड़ाई है वो पैसे के लिए होती है, पर बंद कमरे में होती है। ये दलालों की जो लड़ाई है बंद कमरे में, जब बंटवारा होता है, एक लाख की भैंस जब साठ हजार में बिकती है और चालीस हजार का बंटवारा होता है तो बंटवारे पे झगड़ा होता है। वो कहता है कि देख मैंने इसको ये कहा, मैंने ये कहा, तो अगर पांच दलाल हैं, आठ आठ हजार आने हैं, तो वो कहता नहीं, लास्ट वाला कहता है मैं दस लूंगा क्योंकि मैंने उसको पटाया है, मैंने ये किया है, वो कहता है उसमें झगड़ा होता है। पर भैंस वाले को कभी नहीं बताते कि तेरी भैंस तो एक लाख की थी और हमने मिलके साठ हजार में खरीद ली, क्योंकि भैंस की दलाली करना उनका धंधा है। ठीक वैसे ही वो कहते हैं कि मंदिर में जो पैसा चढ़ता है वो वमन का धंधा है, पर कभी नहीं कहते कि उनतीस लाख संगठनों में जो पैसा चढ़ता है वो उनका धंधा है। ये कमाल की बात है कि हमको दूसरे के वमन का मंदिर का धंधा दिखा के हमसे चंदा लेते हैं और खुद धंधा करते हैं, उसके बारे में कभी नहीं बताते। पर समण संघ बताता है। समण संघ कहता है कि अगर तुम्हारे पास एक करोड़ रुपए का चेक आया है, तुम्हारे खाते में अगर तीन करोड़ रुपया है, तुमने अगर पूरे भारत से सब सरकारी कर्मचारियों से इतना पैसा लिया है, उस पैसे का क्या करते हो भाई, बताओ तो सही। हम तो जब संगतियां लगाते हैं तो हमारे तो आंखें फटी की फटी रह जाती हैं कि जिन जगहों के तुमने तीस तीस लाख और पचास पचास लाख और एक एक करोड़ दो दो करोड़ के खर्चे बताए, वहां एक दो करोड़ में तो कहीं कोई खर्चा ही नहीं है। एक हॉल जो बढ़िया से बढ़िया दिल्ली में बुक कराते हैं वो साठ हजार में, हमने और बड़ा हॉल बुक कराया तो एक लाख सत्तर हजार में, ताल कटोरा की जो पूरी बुकिंग है वो एक लाख सैंतालीस हजार पांच सौ में, एसी वेसी का खर्चा और लगा लो साठ सत्तर हजार रुपये और है। ये जो बीस बीस और तीस तीस और पचास पचास लाख के बजट हैं, ये दो दो करोड़ के बजट हैं, ये कहाँ खर्च हो जाते हैं, ये पैसा कहाँ जाता है, और हमारी हालत और हमारे अधिकार क्यों सारे चले गए? हमने तो पैसा दिया विश्वास करके, तो ये पता किया कि भाई जितना पैसा देते जा रहे हैं उतने ही ये बीमार और मरीज होते जा रहे हैं, इनको चंदे के धंधे का रोग लग गया है। अब हमें अपने जितने भी संगठनों के लोग हैं उनके रोग को दूर करना है, उनको स्वस्थ करना है। तो चंदा जो है वो इन्हें शराब की तरह, जहर की तरह काम करता है। तो भैया इस जहर को मत दो, इस शराब को मत बेचो, इस शराब को मत दो, तो चंदा देना बंद कर दो। तो पिछले साल से चंदा देना बंद किया तो लगभग चालीस परसेंट लोगों ने चंदा नहीं दिया। इस साल उम्मीद है कि अस्सी परसेंट लोग चंदा नहीं देंगे। चंदा ना देने का फायदा क्या हुआ? अभी खबर आई कि लखनऊ के अंदर एक संगति लग रही है, एक बौद्ध भिक्षु लगा रहे हैं, कुछ लोग और भी मिले हैं, उसमें बड़े सारे नाम जा रहे हैं, बड़े सारे संगठनों के हैं, पहले बीस संगठन, फिर सत्ताईस संगठन, फिर चालीस संगठन। चलो नाम तो जा रहे हैं कम से कम, पर वहां रिजल्ट नहीं आने वाला है। मैं लिख के दे सकता हूं इस बात को अभी भी, किसी को बुरा लगे तो, किसी को भला लगे तो। ये प्रोसेस है कि वो इकट्ठे हो रहे हैं, पर वो इकट्ठे इकट्ठे होने के लिए नहीं हो रहे हैं, वो इकट्ठे जो हो रहे हैं वो दिखाने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं कि देखो हम इकट्ठे होके आ रहे हैं, अब चंदा दे दो हमको, अब तुम आ जाओ। क्यों नहीं हो रहे हैं? क्योंकि सबके बैनर अलग अलग हैं, सबके उद्देश्य अलग अलग हैं, सबके लीडर अलग अलग हैं और सबके जो प्रधान है वो अलग अलग हैं। किसी ने ये घोषणा नहीं की अभी तक भी कि चालीस संगठन वहां जब जाएंगे तो सारे के सारे हम एक होके आएंगे, अब हम एक संगठन में हो जाएंगे, अब बाकी संगठन हम खत्म करते हैं, विलय करते हैं। ये बिल्कुल ठीक वैसी ही बात है जैसे मैं बार बार बताता हूं कि समाज के लिए खीर बनानी है और खीर बनाने के लिए कहा कि भाई दूध की आवश्यकता है, खीर बनानी है, बच्चे को, बच्चे स्वस्थ हो जाएं, हमारे बीमार हैं, खीर खिलाने के लिए बोला है डॉक्टर ने, तो सारे अपने अपना दूध की थैली ले आए और सब दूध की थैलियों की जो कंपनी थी वो अलग अलग थी और सबने ड्रम में वो थैली डाल दी और क्या जी बनाओ, बहुत बढ़िया खीर बनाओ, आ तो दो सौ लीटर दूध आ गया, यानी दो सौ प्रकार की थैली आ गई। पर सबने ये कंडीशन लगा दी कि दूध की थैली मत खोलना भाई हमारी और खीर बना लो। भाई हम पागल हैं क्या? जब तक दूध की थैली फटेंगी नहीं, दूध निकलेगा नहीं, तब तक खीर कहाँ से बनेगी? पर इन थैलियों पे स्टाम्प लगी हुई है, ये थैलियों के नाम संगठनों के नाम पर रखे हुए हैं और संगठनों के हालत में किसी भी हालत में अपनी थैली फाड़ने को तैयार नहीं है, तो दूध निकले कहाँ से? और दूध निकले ना तो खीर बने कैसे, और खीर बने ना तो बच्चे खाएं कैसे?
जब तक सारा थैलियां नहीं फटेंगी, सारे लोग इकट्ठे नहीं होंगे, विलय नहीं होगा, तब तक संघ बनता नहीं। और जब तक संघ नहीं बनता तब तक जीतेंगे नहीं हम, क्योंकि लड़ाई किससे आपकी? संघ से। और चला क्या रहे हो आप? संगठन। इम्पॉसिबल है, आप जीत नहीं सकते, क्योंकि संगठन कभी नहीं हारते, कभी नहीं जीतते और संघ कभी हारते नहीं। इसलिए दिल्ली में भी एक घोषणा हो गई, 500 के 500 संगठन वहां आने वाले हैं 23 सितंबर को। अच्छी बात है, पहले 40 थे, अब 500 हो गए, घोषणा हुई है। उसका परिणाम पता है हमें क्या होने वाला है, पर स्टेप है, इकट्ठे तो हो रहे हैं। ये भी एक्सपेंस कर लें, हमने तो करके देखा हुआ है। हमने तो 2018-19 में मीटिंग लगाई थी और अच्छी तरह से पता कर लिया कि बात नहीं बनेगी, फिर प्रयास करेंगे, अब के अच्छे मैनर में करेंगे, प्रयास नहीं रोकना चाहिए। उन 500 संगठनों का वहां जो समण संघ के लोग हैं वो भी जाएंगे, क्योंकि 23 सितंबर को अधिकतर लोग गुजरात में रहेंगे, पर जो यहाँ रहेंगे उनको कहा जाएगा कि आप वहां जाओ, जाके समण संघ की बात रखो। बात तो रखनी चाहिए, बताना चाहिए। अच्छी बात है अगर 500 के 500 विलय हो जाए, पर समण संघ के बार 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 जगाने से, जागृत करने से और बार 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 कहने से, चाहे बेशक हमें गालियां पड़ रही हैं, पर काम अच्छा हो रहा है। कम से कम संगठनों ने एक पर्चे पर नाम तो लिखने शुरू किए, कम से कम मंच पे बैठना तो शुरू किया, कम से कम आपस में एक दूसरे की शक्ल तो देखेंगे। क्योंकि आपने अगर देखा हो तो जब से समण संघ नहीं बोल रहा है उससे पहले तो आपने इनको मंचों पर साथ बैठे देखा ही नहीं होगा कभी। हमारे राजनीतिक दल कभी एक साथ बैठ के चाय नहीं पिए, हमारे जो सामाजिक संगठन है ये आपस में एक दूसरे को गाली बकते रहते हैं, हमारे जो भिक्खु हैं उनके सबके मठ अलग अलग हैं, उनका कोई संघ ही नहीं है, हमारे लड़कों के अलग अलग दल हैं, हमारे जितने भी संगठन हैं सामाजिक हैं उनकी सबकी वॉलंटियर फोर्स वीबीएफ अलग अलग है, यानी लड़कों की वॉलंटियर फोर्स अलग अलग है। हमारे जितने भी संगठन बने हुए हैं उनमें महिलाओं की विंग अलग अलग है और महिलाओं के ऊपर छाप लगा रखी है, यानी हमारी महिलाओं के हजारों टुकड़े कर रखे हैं। कोई कहता है ये bamcef की महिला है, कोई कहता है ये पैगाम की महिला है, कोई ये कहता है ये फलाने दल की है, कोई कहता है ये समता सैनिक दल की है, कोई ये कहता है ये भारतीय बौद्ध महासभा की है, कोई ये कहता है कि ये फलाना संगठन है उसकी है। यानी कि महिला हमारे समाज की हैं और मोहर अलग अलग लगी हुई है उनपे। ऐसे ही छात्र हमारे जो समाज के हैं वो एक हैं, पर छात्रों के संगठन अलग हैं और ऊपर से छात्रों के सामाजिक संगठन अलग अलग हैं। तो हर एक छात्र पे अलग अलग मोहर लगा रखी है और क्या कह रखा है उनसे, उससे जाके मत मिलना, वो संगठन वाला खराब है। पर हमारे समण समाज का छात्र है, हमारे समण समाज की महिला है, हमारे समण समाज का सरकारी कर्मचारी है, छाप तुमने अपनी लगा दी और ऊपर से दुश्मनी करा दी, समाज के अंदर ही दुश्मनी करा दी, और समाज के अंदर दुश्मनी करा के कह रहे हो उससे बात मत करना, वो दूसरे संगठन का आदमी है, और वो कह रहा है इनसे बात मत करना। क्यों बात नहीं करना, क्या बटा हुआ है भाई तेरे संगठन में और उसके संगठन में? जब बाबा साहब एक लगे हुए, बुद्ध एक लगे हुए, पेरियार एक लगे हुए, तो बटा हुआ क्या है? तो लोगों को समझ में नहीं आता।
तो हम ये कहते हैं भैया उनसे पॉलिसी पूछ लो, क्या उनकी पॉलिसी अलग अलग है? तो आपको ताज्जुब होगा कि उनकी पॉलिसी भी सबकी एक है। सारे कहते हैं मूल निवासी, सारे कहते हैं बहुजन, सारे कहते हैं इकट्ठा होना, सारे कहते हैं दुश्मन भी एक है, सारे कहते हैं कि पॉलिटिक्स में जाना है, सारे कहते हैं कि सबको इकट्ठे होना है। तो फिर अलग क्यों है, अलग क्या है? तो वो बताते नहीं है, हम बताते हैं। चंदा लेते हैं अलग, चंदा का झगड़ा है इसलिए अलग अलग हैं। कैसे कहें अपने मुंह से कि भाई उसको ज्यादा चंदा मिल जाएगा, मुझे कम मिलेगा। तो चंदे का धंधा हुआ ना, तो चंदे के धंधे का सिस्टम प्रूव होता है, इसलिए तो अलग अलग हैं। पर अगर आप समझदार हो, अगर हम समझदार हैं और अगर समण संघ समझदार हैं, तो इस झगड़े को खत्म कर देते हैं, चंदा देना बंद। और जब से चंदा देना बंद हुआ है तब से भाईचारा बहुत बढ़ने लगा है, सारे संगठन इकट्ठे बैठने लगे हैं, फोटो छपने लगे हैं। चलो देखो भाईचारा हुआ तो ये बात प्रूव हो गई कि चंदा बीमारी है। तो भाई अपने लोगों को ये जहरीली शराब नहीं देनी चाहिए, हमें तो अपना समाज स्वस्थ करना है। इसलिए सभी लोग इसको प्रचारित करें, चंदा नहीं देंगे जब तक इकट्ठे नहीं हो गया होगे, और जब इकट्ठे हो जाओगे, यकीन हो जाएगा तो चंदा देंगे। और नाटक करोगे तो भी चंदा नहीं देंगे, खाली पर्चे पर नाम लिखवाओगे और कहोगे हम मिल रहे हैं, मिल रहे हैं, मिल रहे हैं, तो भी नहीं। विलय करो, विलय, विलय करो, सारे सारे अपने संगठन डिलीट करो और एक बनाओ और एक होके आओ। और जब एक होके आओगे ये समण संघ उसी में जाके विलय हो जाएगा, क्योंकि वो तो संघ ही हो गया। अगर सारे एक हो जाएंगे और टेन गोल्डन नियम मानेंगे तो फिर तो पानी पानी से मिलेगा, एक सा हो जाएगा। अगर नियत एक होगी, नियम एक होंगे, लोग एक होंगे, विचार एक होगा, महापुरुष एक होंगे, उद्देश्य एक होगा, काम करने का तरीका एक होगा और सब पुराने सिस्टम पे होगा, तो पानी से पानी मिलेगा ना, फिर तो कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारे समण संघी चले जाओ जहां जाना है, क्योंकि सबको एक ही जगह आना है। ये कोई ऐसा तो है नहीं कि समण संघ अलग रहेगा वो अलग रहेगा, हमें तो इकट्ठा होना है। पर इकट्ठे होने का तरीका वही होगा जो बिल्कुल शुद्ध तरीका है, जो हमारे महापुरुषों ने और जो पहले से टेस्टेड है। इसलिए जो नए लोग यहाँ आए हुए हैं, जो नए लोग जुड़े हुए हैं, वो कई बार ये सोचते हैं कि हम यहाँ आए हैं तो यहाँ चल क्या रहा है। उनके लिए मैं पांच मिनट में बता देता हूँ। हम दरअसल पूरे के पूरे जितने हमारे समण लोग हैं, समण का मतलब है जो वमण नहीं। दो तरह के लोग हुआ करते थे बुद्ध से पहले, बुद्ध के समय समण और वमण। ये ऐतिहासिक है, ये इंडिका के अंदर है, मेगस्थनीज की इंडिका है, ये बुद्ध के tripitika के अंदर है, ये वस्सीकार से जो बात हुई उसके अंदर है। बहुत सारी वीडियो बनी हुई है, आप देखेंगे, खोलेंगे, समण संघ लिखेंगे तो सारी वीडियोज आ जाती हैं। बहुत तरह के लोग वीडियो डाल रहे हैं, कई सारे चैनल चल रहे हैं जो समण संघ के बारे में बता रहे हैं। तो हम यहाँ इकट्ठा क्यों हो रहे हैं? हम इसलिए यहाँ इकट्ठा हो रहे हैं और यहाँ एक ही काम कर रहे हैं, जुड़ने का, इकट्ठा होने का। किस लिए कर रहे हैं? क्योंकि बुद्ध ने कहा था संघं शरणं गच्छामि, संघ की शरण में जाना है।
और जो संघ की शरण में जाते हैं वो हमेशा जीतते हैं। और बाबा साहब Ambedkar ने समता समाज संघ बना के दिया और कहा ऑर्गेनाइज, और ऑर्गेनाइज का मतलब भी संघ होता है। और साहब Kanshiram ने भी जब इकट्ठा किया था तो ना उन्होंने कोई पद रखा था और ना ही उन्होंने कोई पंजीकरण कराया था। बाद में पद भी बटे, पंजीकरण भी बटे और वो संगठन में बदल दिया, वहां दिक्कत आई। और जितने भी महापुरुष इस बीच में हुए हैं, बुद्ध के बाद और बाबा साहब के पहले जितने महापुरुष हुए हैं, जितने संत हुए हैं, चाहे वो कबीर साहब हैं, चाहे वो और जो संत हैं, उन्होंने सबने ये कहा है कि साधु संगत करो, यानी शांत लोगों, साधु माने शांत लोग होता है, शांत लोगों संगत करो, संगति में रहो, संग में रहो, संग संग चलो, संग संग गति करो और भजन करो। भजन करने का मतलब भी इकट्ठे रहना होता है पाली के अंदर, तो भजन करो। तो भजन करने का मतलब ये नहीं है कि गाते फिरो आप, भजन करने का मतलब एक हो। और सबने यही कहा है, एक ओंकार, एक आकार, एक ही एक, एक हो जाओ, एक करण, एक ही सब, और एक ही उंगली उठा उठा के सबने बोला है। सभी कहते हैं कि इकट्ठे हो जाओ। तो इकट्ठे होने के लिए जब सबने कहा है तो कोई कारण होगा। कारण इसलिए है क्योंकि पहले भी जो संघ में इकट्ठे थे वो जीते थे। और बाबा साहब ने एक फार्मूला दिया हुआ है, उन्होंने ये कहा हुआ है कि मैं तुमको एक सिस्टम दे के जा रहा हूं, उस सिस्टम का नाम है वी द पीपल, हम भारत के लोग। और ये हम भारत के लोग, वी द पीपल, संविधान का सिस्टम की सबसे पहली लाइन है। वो कहते हैं कि ये जो किताब है ये एक मैजिकल किताब है, संविधान जादू की किताब है, पर जादू तब काम करेगा जब आप वी द पीपल होके आओगे, इकट्ठे होके आओगे। जादू तब तक काम नहीं करेगा। तो क्या जादू है? जब आप इकट्ठे होके आओगे तो उस किताब को अपने आप पता चल जाता है कि ये इकट्ठे होके आए हैं, इनकी संख्या ज्यादा है। तो जो आप आदेश करोगे, जैसे वो होता ना अलादीन का चिराग कि हुक्म करो मेरे आका क्या चाहिए, वैसे ही ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है, भारत का संविधान है, ये अलादीन का चिराग है। इस अलादीन के चिराग के सामने आप इक्यावन परसेंट की संख्या में खड़े हो जाओ और बोलो अलादीन का चिराग हमको नौकरियां दो, नौकरियां आपके घर। आप संविधान के आगे खड़े हो जाओ और इक्यावन परसेंट खड़े होकर बोलो अलादीन का चिराग हमारे बच्चों को एक समान शिक्षा चाहिए और फ्री चाहिए। अलादीन का चिराग एक साइन होगा, मिल जाएगी। आप कहो अलादीन का चिराग भारत के संविधान हमको स्वास्थ्य सेवा चाहिए फ्री में, मिलेंगी। आपको जो राइट चाहिए वो मिलेगा। और बेशक राइट चले गए हैं, राइट तो आते जाते रहते हैं, पर ये अलादीन का चिराग ऐसा है कि अगर आप इसके सामने खड़े होकर कहोगे कि अलादीन का चिराग भारत के संविधान हमारे सारे जितने अधिकार अब तक गए हैं वो हमें वापस दे दो, और जो बाबा साहब नहीं बना पाए थे वो भी चाहिए, आर्थिक अधिकार वो भी मिलेंगे।
पर शर्त यह है चिराग की घिसना पड़ता है, और घिसने की शर्त यह है कि इक्यावन परसेंट इकट्ठे होना पड़ता है। इसलिए हम इकट्ठे होने का ही काम करते हैं, हम कोई और काम नहीं करते, जुड़ने का जोड़ने का काम करते हैं और हम इसमें कामयाब होंगे, क्योंकि हम पहले भी इसमें कामयाब हुए हैं, हम पहले भी जीते हैं, इसलिए अभी भी जीतेंगे। तो बहुत से लोगों को यकीन नहीं होता, खासतौर से जो नए लोग आते हैं, अरे ऐसा कैसा हो जाएगा, क्योंकि मन में खराबी आई हुई है, सत्तर साल से मन खराब हो गया है, यकीन नहीं होता। तो उनको यकीन दिलाने के लिए दो बातें बताते हैं कि देखो दो अप्रैल अट्ठारह को जब सारे लोग सड़क पर आए, उस समय ना नेता था, ना प्रधान था, ना राजनीति थी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है राजनीति मास्टर चाबी है, बिना राजनीति के कैसे संवैधानिक बात बनेगी, पर राजनीति मास्टर चाबी नहीं है। दो अप्रैल अट्ठारह को कोई राजनेता हमारे साथ नहीं था, ना कोई मंत्री, ना संतरी, ना एमएलए, ना एमपी, बस हम ही हम सड़क पर थे। पर संविधान की जादुई किताब को ये पता चल गया कि ये इकट्ठे हो गए हैं, और जैसे ही आपने कहा कि हम इकट्ठे हो गए हैं, अलादीन के चिराग, हमारा ये जो अधिकार है वापस करो, तुरंत वापस आ गया। ना कोई अर्जी दी ना पर्ची दी, अपने आप आ गया, बस आप खड़े होकर संघ में इकट्ठे हुए थे। ये भी अगर कोई नहीं मानता इस उदाहरण को कि ये उदाहरण से बात सही है, तो किसानों का आंदोलन देख लो। जब तक किसानों के बत्तीस संगठन अलग अलग थे, सरकार ने बात नहीं मानी, और जैसे ही वो बत्तीस संगठन इकट्ठे होकर संघ बने, उनकी बात मान ली। ये बातें जितने भी आंदोलन पूरे दुनिया में चलते हैं, ये संघ के आंदोलन हैं। कोई कहता है जी हम तो इन दोनों आंदोलन, इन बातों को नहीं मानते, नया आदमी है, नहीं माने, कोई बात नहीं। उसके लिए एक उदाहरण और है कि भारत का जब आंदोलन चला था अंग्रेजों से हटाने के लिए कि अंग्रेजों भारत छोड़ो, तो एक संघ बनाया गया, और वो संघ क्या था? हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई। तो वो संघ बनाया और अंग्रेजों के संविधान को बताया जो ब्रिटेन से चलता था कि देखो भाई, हम संघ में हैं और हम धर्म से ऊपर उठ चुके हैं और जात से ऊपर उठ चुके हैं। उस समय जब लोगों ने प्रचार प्रसार किया तो कोई जात की बात नहीं करता था, कहते नहीं अभी हम भारतवासी हैं, बल्कि भारतवासी भी नहीं के बोलते थे, जो षड्यंत्रकारी हैं उन्होंने उसका भारत का नाम बदल दिया, पर हम भारतीय नाम लेते हैं, अभी हम भारतवासी हैं, अभी हम आपस में हमारा कोई झगड़ा नहीं है, अंग्रेज भगाने हैं। तो अंग्रेज भगाने के लिए संघ बना और संघ से भागे अंग्रेज। संघ देखा कि अब ये कोई काम नहीं करेंगे, अब ये सब साथ हो गए, इकट्ठे हो गए, अब इनमें हम तोड़फोड़ नहीं कर सकते, इनको धर्म के नाम पर अलग नहीं कर सकते, इनको जाति के नाम पर अलग नहीं कर सकते, अब ये लालच में भी नहीं आते हैं, अब हमें जाना पड़ेगा। तो छोड़ के गए। पर जैसे ही वो छोड़ के गए, वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का जो नारा था वो फिर हिंदू मुस्लिम में बदल गया और देश के तीन टुकड़े कर दिए। तो जिन लोगों ने, जो मतलबी लोग थे, उन लोगों ने उसके टुकड़े करा करा दिए, वो अलग बात है जो भी है। पर यहाँ जो बात है वो ये निकल के आ रही है कि अंग्रेजों को भी भगाया जा सकता है अगर सब इकट्ठे हो जाएं। जब अंग्रेजों को भगाया जा सकता है जो दुनिया के सबसे पावरफुल लोग हैं, तो छोटे मोटे लोगों की तो विसात ही क्या है, भगा सकते हो आप, अपने सारे दुखों को दूर कर सकते हो।
पर फार्मूला वही है पूरी दुनिया का, जो बुद्ध ने दिया है, संघं शरणं गच्छामि, संघ के साथ रण करता हूँ। शरण का मतलब होता है साथ रण करता हूँ, रण करने के लिए जाता हूँ। रण मतलब संघर्ष करने के लिए। संघं शरणं गच्छामि। शरण वो वाला शरण नहीं है जो पैरों पड़ जाते हैं, जो शय लगा के अर्थ बदल दिया है। स माने निज होता है और रण माने जो रण क्षेत्र में जाता है, युद्ध क्षेत्र में जाता है। तो शरण, संघं शरणं गच्छामि, संघ के साथ स्वयं युद्ध में रण में जाता हूं। तो आपको स्वयं के साथ रण में जाना पड़ेगा। तो हथियार नहीं उठाना है आपने, आपने कहीं डंडा नहीं उठाना है। ना बाबा साहब ने कहा है, ना बुद्ध ने कहा है, ना Kanshiram जी ने कहा है, ना कबीरदास ने कहा है, ना किसी महापुरुष ने कहा है, ना किसी संत ने कहा है। आपने सिर्फ इकट्ठे होना है, वही डंडा है। आप इकट्ठे हो जाओगे तो जीत जाओगे। आप अगर इकट्ठे नहीं होगे तो कितने डंडे पंडे उठा लेना, कोई नहीं जीतता, चाहे आप कुछ भी उठा लेना। जो डंडे उठाते हैं वो हमेशा पिटते हैं। जो संविधान के विरुद्ध जाते हैं, संविधान उनकी मदद नहीं करता, ये ध्यान रखना। डंडे उठाओगे, हथियार उठाओगे तो संविधान में डंडा मिलेगा, संविधान डंडा मारेगा, बाबा साहब लिख के गए हैं। इसलिए जब 2 अप्रैल 18 को हमारे लड़कों ने शांति से आंदोलन किया और आंदोलन सफल रहा और संघ पूरा तैयार हो गया सारा, तो उनको उकसाया गया और उन पर झूठे आरोप लगे और उन पर हमला किया गया, कहीं गोली चलाई गई, कहीं डंडे मारे गए। वो सारी दुनिया जानती है कि हमारे शांति प्रिय आंदोलन को अशांति में बदला गया ताकि संविधान इनको दंड दे सके। और कुछ लड़के हमारे फंसे हुए भी हैं। वो काम नहीं करना है, पर काम तो करना है। काम करना है, इसीलिए जुड़ना जोड़ना है। जो नए लोग आए हैं, पुराने तो सब जानते हैं, तो जुड़ना जोड़ना कैसे है। यहाँ आप चैट बॉक्स में अपना नंबर डाल दीजिए, कंसेप्ट बार बार सुनिए, अपने डाउट्स पूछिए, अपने प्रश्न पूछिए, अपने आंसर पूछिए। सब लोग यहाँ एक्सपर्ट हैं, उनसे बात कीजिए, उनको देखिए, उनको समझिए, दस नियम समझिए, अपने संशय को दूर कीजिए, पूरी पक्की जानकारी ले लीजिए। और जब आप पूरी तरह से समझ लें और आपको लगे कि समण संघ से ही फायदा है, तो इसमें जो काम आप कर सकते हैं वो करें। इसमें बहुत सारे काम हैं, जुड़ने जोड़ने का मेन काम है, पर बहुत तरह का है, जो काम आपने करना है करें, पर आना पड़ेगा संघ में ही। संगठन से गति नहीं है। अगर संगठन से गति होती तो उनतीस लाख संगठनों से कम से कम अगर कोई अधिकार बढ़ा नहीं तो बचता तो जरूर, सारे अधिकार ना बचे तो कम से कम वहीं रहते, पर अधिकार बचे नहीं, अधिकार सारे चले गए। सरकारी नौकरियों की, सरकारी नौकरों की तो नौकरी तो छोड़ो, उनके तो डिपार्टमेंट भी चले गए, खेती किसानी जमीन चली गई, जो हमारा कहीं छोटा मोटा काम था वो चला गया, जो हमारी एजुकेशन फ्री की थी वो खत्म हो गई, अब बड़ी एजुकेशन नहीं मिलेगी। अच्छा, एजुकेशन ले भी लेगा कोई घर बेच के तो नौकरी कहाँ करेगा, विदेश जा नहीं सकता। और ये सब प्राइवेट फर्म है, प्राइवेट फर्म में कोई लेता नहीं है। हमारे बच्चे बड़े फे, फे, वो कर रहे हैं, फेस कर रहे हैं।
अभी मुझे एक बंदा मिला जो बड़ी अच्छी अच्छी फ़िल्में बनाता था, वो कहता है कि जब से मैंने डॉक्टर Ambedkar का नाम लिया है, जब से उन्होंने पता चला कि मेरे प्रोफ़ाइल में डॉक्टर Ambedkar है, काम ही नहीं मिलता मेरे को, वो काम ही नहीं मिलता उसको। तो यहाँ अगर आप डॉक्टर Ambedkar का या बुद्ध का या ज्योतिबा फुले का या पेरियार साहब का कहीं किसी का फ़ोटो आप लगा लोगे और इस विचारधारा में, श्रमण विचारधारा में आ जाओगे, सो जाओगे, तो बिज़नेस नहीं मिलेगा। और बिज़नेस उन लोगों के हाथ में है जो लोगों का सारा सारा कब्जा है, तो आपका काम क्या चलेगा। इसलिए ये समस्याएँ दिन ब दिन बढ़ रही हैं और आने वाली हैं, पर ये समस्याएँ एक झटके में खत्म हो सकती हैं। तो लोग कहते हैं जी एक झटके में कैसे खत्म हो जाएँगी, आप भी ऐसी बात करते हो। अरे भाई, बाबा साहब ने जब संविधान बनाया था उससे पहले सारी समस्या थी, पर संविधान जैसी लागू हुआ एक झटके में खत्म हो गई ना हो गई। ये जितने बैंक थे ये सारे प्राइवेट बैंक थे, जैसे आजकल प्राइवेट बैंक बहुत सारे हैं, उस समय प्राइवेट बैंक थे। एक सिग्नेचर हुआ कि इनका नेशनलाइजेशन कर रहे हैं, राष्ट्रीयकरण करना हो गया। ये जैसे सिग्नेचर से, एक सिग्नेचर से ऑर्डर जाता है, वैसे ही एक सिग्नेचर से वो ऑर्डर ठीक भी हो जाता है। ये संविधान का नियम है, इसलिए डरने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो ज़रूरत क्या है? ज़रूरत है संविधान के सामने इकट्ठे होकर खड़े होने की। अगर इतनी अकल है, अगर इतनी समझदारी है और ईगो नहीं है और अहम नहीं है और एमपी एमएलए का पद नहीं चाहिए और दिमाग में वो कीड़ा नहीं है कि पॉलिटिकल पावर के बिना कुछ नहीं हो सकता है, पॉलिटिकल पावर ही चाहिए, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स करनी है, तो कोई इलाज नहीं है, फिर ये बीमारी लाइलाज है। और अगर ये कीड़े नहीं है दिमाग में और समझ में आती है बात कि हमको इकट्ठा होना तो जीत जाएँगे और यकीन है इस बात का, तो फिर यहाँ लग जाना चाहिए। अच्छा, बहुत सारे लोग यहाँ लग रहे हैं, ये पंद्रह महीने से लगातार हम काम कर रहे हैं, सोलहवां महीना कंप्लीट होने वाला है। बहुत तेज, जितनी तेजी से लोग यहाँ जुड़े, मैंने अपनी जिंदगी में ये पूरी हिस्ट्री में कहीं नहीं देखा कि लोग जुड़े हों। देखो, बाबा साहब की बात तो अलग है, क्योंकि बाबा साहब ने तो पूरी जिंदगी मेहनत की, लास्ट में लोग सारे जुड़े। या बुद्ध के साथ आप कह सकते हैं कि उनको तो ज्ञान प्राप्त हुआ, तो ज्ञान प्राप्त उन्होंने ज्ञान बांटा तो लोग उनके साथ हुए। मगर यहाँ जो साधारण लोग हैं और जिनके पास में कुछ नहीं है, ना तो यहाँ कोई एमपी है, ना एमएलए है, ना मिनिस्टर है, ना कोई बुद्ध जैसा ज्ञान है, ना बाबा साहब जैसी डिग्रियाँ हैं, ना यहाँ कोई ऐसा, यहाँ गृहस्थ लोग सारे सारे कर रहे हैं। उन गृहस्थ लोगों की हिम्मत और ताकत और मेहनत और ईमानदारी को देखते हुए बहुत तेजी से यहाँ लोग जुड़ रहे हैं। पर ये तेजी ज्यादा काम की से नहीं है, क्योंकि हमारा नुकसान ज्यादा हो चुका है, इसलिए हमको और तेजी से जुड़ना पड़ेगा। ये बात ठीक है कि हम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, पर इससे काम नहीं चलता, हमें गियर टॉप लगाना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा। इसलिए संगतियां बहुत सारी आ रही हैं। जो लखनऊ की संगति है वो इंपॉर्टेंट संगति है। लखनऊ की संगति के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराया अभी तक किसी ने भी, तो लखनऊ की संगति में 2000 आदमी इकट्ठे होने हैं। वो डॉक्टर जो हमारे आ, स्वामी सर हैं, उनकी पोस्टिंग कहीं और हो गई है, तो वो वहाँ फंस गए हैं, वहाँ उनका नेट वेट नहीं मिलता, कभी कभार जुड़ते हैं, कभी कभार लगे हुए हैं, बड़े उदास हैं, मायूस हैं, क्योंकि शायद हो सकता है छुट्टी भी लें। उधर डॉक्टर रमेश चंद्र लगे हुए हैं, वो टीम में पचास साठ लोग इकट्ठे हो गए हैं, पर उससे बात नहीं बनने वाली, दो हजार का टारगेट है वहाँ का। इसलिए सब लोग लखनऊ का रजिस्ट्रेशन करा लें।
लखनऊ की संगति बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने साथियों का हाथ मजबूत करके आने वहां पर, संघ के हाथ मजबूत करके आने, लखनऊ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए लखनऊ मेल से शाम को जाएं, रात को बैठें, सुबह को वहां पर कार्यक्रम अटेंड करें और रात को वापस आ जाएं। एक काम तो ये कर लें, ट्रेनें बुक करा लें अपनी सोलह अक्टूबर की। दूसरा काम ये करें कि जो ज्यादा संख्या में जा रहे हैं वो बस कर लें, छोटी बस कर लें, तेईस सीटर कर लें, सत्ताईस सीटर कर लें या पैंतालीस सीटर कर लें, बस कर लें। जो बस में भी नहीं जा रहे, जो आसपास के लोग हैं वो कार में छह छह लोग जाएं भर के। छह छह लोग जाने से क्या होता है, खर्चा कम पड़ता है। या जो जैसे पहुंच सकता है पहुंचे, पर लखनऊ पहुंचना है हर हालत में। और इसकी जो जो खर्चा है, जो अपना खर्चा खाने का है, क्योंकि उन्होंने बहुत बढ़िया इंतजाम किया है, चांसलर क्लब है और वो बिल्कुल सिटी के हार्ट में है, और चांसलर क्लब कोई छोटा मोटा क्लब नहीं है, बहुत बढ़िया क्लब है। वहां हम सोलह अक्टूबर को बहुत बढ़िया संगति करेंगे और माहौल बहुत बढ़िया रहेगा। इसलिए सब अपनी अपनी रेल की टिकट बुक करा के, और जो रमेश चंद्रा सर हैं, डॉक्टर रमेश चंद्रा सर हैं, सीनियर डॉक्टर हैं, रिटायर्ड हैं, और डॉक्टर स्वामी हैं, वो भी डिप्टी सीएमओ हैं, उनको बताते रहें। और भी बहुत सारे डॉक्टर हैं। बेशक की ये जो संगति है, डॉक्टर्स इसमें ज्यादा मिलेंगे, हालांकि डॉक्टर की स्पेशल संगति है, पर जाएंगे सब, डॉक्टर तो वहां बहुत मिलेंगे, पर आप अपना रिजर्वेशन और अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो पहले ही करा के और उनको खर्चा भेज दें ताकि वहां काम चले। और तेईस तारीख की जो सितंबर की गुजरात की है, उसमें लगभग दो सौ ढाई सौ लोग हो गए हैं जाने वाले। पर तेईस तारीख चूंकि बाबा साहब का वहाँ दिन होता है, वहाँ काफी लोग आने वाले हैं, इसलिए गुजरात के टिकट नहीं मिल रहे हैं अभी, पर जिनको टिकट मिल सकता है वो गुजरात जाने की तैयारी करें। बाईस को पहुंचे वहां पर, तेईस का कार्यक्रम है, बाईस की रात को रुकें, तेईस का कार्यक्रम करें, तेईस की रात को बैठें। इसके अलावा मुंबई की संगति आ रही है जो पांच दिसंबर की है, जिसमें पांच हजार लोग इकट्ठे होंगे, वो बात की है, जब दिसंबर की आएगी तब बात करेंगे, पर ध्यान में रखें। नागपुर की दो दो संगति हैं, एक तो जब दीक्षा एक दशहरे के ऊपर है, चार तारीख की सुबह पहुंचेंगे और पांच की रात को वहां से वापस आएंगे। तो चार का वहां कार्यक्रम सेटल हो गया है, पांच का भी हो गया है, कटके सर ने कर दिया, पूरी टीम लगी पड़ी है नागपुर की, जामुले सर हैं और हरीश जी हैं और बहुत सारे लोग हैं, मैडम वो बहन जी रंगारी हैं, सब लगे काम पे वहां पे, वो सब तैयारी कर रहे हैं। और नागपुर के अंदर ही भी जनवरी में वो तीन दिन का है, वो आपको बाद में बताया जाएगा, जो जन, जो जनवरी का है वो पास हो गया हाउस से। इसके अलावा एक हजार की संगति दो अक्टूबर की यहाँ बहादुरगढ़ में है, जो बहादुरगढ़ के आसपास के लोग हैं वो सारे पहुंचे, हजार की जगह पंद्रह सौ होने चाहिए, क्योंकि बहुत मेहनत कर रहे हैं वो लोग, तो हज, हजार की संगति ज्यादा होनी चाहिए। इसके अलावा जो संगति है वो हरदोई की संगति है, इसके अलावा बिजनौर की संगति है, उसकी डेट सारी मिलेंगी। इसके अलावा आगरे की संगति है, उसकी डेट आपकी मिलेगी। ये इतनी सारी संगतियां हैं जो लगातार लगातार आ, आ रही हैं। अभी और भी संगतियां बढ़ने वाली हैं, क्योंकि संगतियां के अब संगति तिथि का मैनेजमेंट का पट्टा ही अलग से बन गए हैं, उनकी समिति अलग से बन गई है। काम बढ़ रहा है, सिस्टमेटिक तरीके से बढ़ रहा है, पर इस बढ़े हुए काम का फायदा जब है जब हम स्पीड अच्छी पकड़ लें, क्योंकि हमारा एक काम है, जिद्द हमारी जुड़ने की और जीतने की है, और जीतेगा वही जो जुड़ेगा।
जीतेगा, आप ये सोचो कि जो लड़ेगा वो जीतेगा, संविधान में ऐसा नहीं होता। संविधान में इकट्ठे होने की लड़ाई है बस, और कोई लड़ाई नहीं है। आपको इकट्ठा होने देगा नहीं जो आपका विरोधी है, और आप जिद पकड़ लो कि हम इकट्ठा होकर मानेंगे। इसलिए इस समण संघ के अंदर वो सारी बीमारी हटाई गई जो आदमी को जुड़ने से रोकती है। पैसा हटा दिया, पद हटा दिया, मंच हटा दिया, माला हटा दी, भाषण हटा दिए, संघवाद रखा खाली, जो नेतावाद है वो वो यहाँ से हटा दिया, जातिवाद खत्म कर दिया, सारी चीजें यहाँ से बीमारी खत्म कर दी। जो बीमारी दिखाई देती है तुरंत उसका इंजेक्शन लगा देते हैं हाउस के अंदर, बल्कि ऑर्डिनेंस में लगा देते हैं और उसको खत्म कर देते हैं। इसीलिए हम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और बढ़ेंगे। आप अपनी मेहनत जारी रखिए और जिद हमारी जुड़ने की है। जो जुड़े हैं वो जीते हैं, जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं, जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीत जीते हैं। संघ कभी जिंदगी में हारा नहीं और संगठन कभी जीता नहीं। संघ को हमेशा नमामि करनी है, संघ को बंधन करना है, संघ को सरसरूट करना है। और जितने भी यहाँ संघियों ने आज ये बात सुनी है, जानी है, उन सबको मेरा सलाम है, संघ को नमन है, संघ को सलाम है। जय भीम, नमो बुद्धाय, धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।